बाइबल अध्ययन की इस श्रृंखला में आपका स्वागत है। आज हम जिस विषय के बारे में अध्ययन करने जा रहे हैं उसका शीर्षक है छोटी बातों को तुच्छ ना जाने। अगर हम यहूदी लोगों का इतिहास देखें तो उसमें हम जानते हैं कि परमेश्वर ने बार-बार चेतावनी देने के बावजूद भी इसराइल के लोगों ने परमेश्वर के हित के अनुसार जीवन नहीं जिया। उन्होंने प्रतिमाओं का रचना किया और उसकी आराधना की और इस कारण से परमेश्वर ने उनको बाबुल के राजा के हवाले कर दिया। बाबुल के राजा ने यरूशलेम आकर उसके पूरे शहर को तहस-नहस कर दिया, शहरपनाह को नष्ट किया और उसके फाटकों को जला दिया। यही नहीं, यहूदी लोगों को वहां से पकड़कर बंधुए बनाकर बाबुल में ले जाया गया और लगभग सत्तर वर्ष वो लोग बाबुल में बंधुए बनकर रहे। सत्तरवें वर्ष के अंत में परमेश्वर ने फारस के राजा खुसरू के मन को उभारा और इस राजा ने एक ऐसा ऐलान किया जो यहूदी लोग यरूशलेम वापस जाना चाहते हैं और वहां जाकर परमेश्वर के आलय का निर्माण करना चाहते हैं वो लोग जा सकते हैं। इस घोषणा को सुनते ही लगभग पचास हजार यहूदी लोग जेरुब्बाबेल के नेतृत्व में यरूशलेम लौट गए और वहां जाकर उन्होंने सबसे पहले उस आलय के कार्य का निर्माण आरंभ किया। और जिस दिन उसके आलय का नींव का पत्थर डाला गया था उसका वर्णन वचन में कुछ इस प्रकार से लिखा गया है। एस्रा की पुस्तक तीन के बारह में कुछ इस प्रकार लिखा है, परंतु बहुतेरे याजक और लेव्य और पूर्वजों ने घराने के मुख्य पुरुष अर्थात वे बुजुर्ग जिन्होंने पहला भवन देखा था, जब इस भवन की नींव को उन्होंने आंखों के सामने पड़ी तो वो फूट फूट कर रोने लगे। वो लोग आलय के निर्माण के लिए आए थे, लेकिन जब उसका नींव का पत्थर डाला गया तो वहां के बुजुर्ग लोग रोने लगे। उसका कारण क्या था? उन्होंने सुलेमान का आलय देखा था जो बहुत ही महिमामय, बहुत ही विशाल और बहुत ही दिखने में सुंदर था। लेकिन ये जो जरुब्बाबेल का आलय था उसका नींव बहुत ही छोटा, बहुत ही तुच्छ था और इस कारण से वो लोग दुखी हुए, रो रहे थे। लेकिन उसी समय परमेश्वर ने अपने भविष्यवक्ताओं के हृदय को उभारा और उन्होंने परमेश्वर का जो दृष्टिकोण है या परमेश्वर इस बात को किस प्रकार देखते हैं, उन्होंने इस वचनों में कहा। जकरिया की पुस्तक चार का दस, उसमें परमेश्वर इस प्रकार से एक प्रश्न पूछ रहे हैं, क्योंकि किसने छोटी बातों के दिनों को तुच्छ जाना है? यहोवा अपनी इन सात आंखों से सारी पृथ्वी पर दृष्टि करते हैं और साहुल को जरुब्बाबेल के हाथ में देखकर वो आनंदित हुए। परमेश्वर कह रहे हैं कि वो जरुब्बाबेल के द्वारा आरंभ किया गया वो छोटा सा कार्य भी परमेश्वर को आनंदित कर रहा है। यह है परमेश्वर का दृष्टिकोण। बहुत बार जब हम वचन पढ़ते हैं तो उसमें बहुत बड़े-बड़े चिन्ह चमत्कारों के बारे में हम पढ़ते हैं। बहुत सारे लोग जिनके जीवन पूरी तरह से रूपांतरित हो गए हैं, हम उन बड़े-बड़े दर्शनों के बारे में पढ़ते हैं और प्रकाशनों के बारे में पढ़ते हैं जो परमेश्वर के दासों ने प्राप्त किया। और ये सब जब हम देखते हैं तो ये हमारे मन में एक आकांक्षा उत्पन्न करती है कि हमें भी ऐसे होना है। और ये बहुत ही अच्छी इच्छा है, क्योंकि परमेश्वर ने इसे हमारे सामने एक नमूने या उदाहरण के रूप में रखा है। एक व्यक्ति जो परमेश्वर के सामने सौ प्रतिशत समर्पित होता है, उसका परमेश्वर किस स्तर तक उपयोग कर सकते हैं, ये परमेश्वर का एक मानक दिखाता है। इसलिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि हम इन बातों का अध्ययन करें। लेकिन बहुत बार विश्वासियों के जीवन में क्या होता है, जब वो उन चिन्ह चमत्कारों और वो अपने जीवन को तुलना करते हैं तो उन्हें लगता है मेरे जीवन में तो कुछ भी नहीं हो रहा, मेरे द्वारा तो इतने बड़े चिन्ह चमत्कार नहीं हो रहे हैं। वहाँ परमेश्वर के वचन में लिखा है कि पांच रोटियां और दो मछली को लेकर पांच हजार लोगों को खिलाया गया, और मेरे यहाँ तो ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है। या फिर आप देख रहे हैं कि पतरस की परछाई के द्वारा लोग चंगाई प्राप्त कर रहे हैं, और यहाँ अपने बहुत सर पे हाथ रखकर प्रार्थना करने के बावजूद भी सिर्फ एक सरदर्द या बदन दर्द गया हो। आप जब तुलना करते हैं तो आप देख रहे हैं कि वो तो कितना ऊंचा है पैमाना, और आपके द्वारा जो हो रहा है वो कितना कम है। हो सकता है परमेश्वर से प्रार्थना कर रहे हैं, परमेश्वर मुझे बहुत बड़े-बड़े दर्शन दे, प्रकाशन प्राप्त करूं, जैसे यूहन्ना ने पतमुस के उस द्वीप में प्राप्त किया था। और शायद आपको जो प्राप्त हो रहा है वो सिर्फ एक छोटा सा चित्र है जो आत्मा आपके अंदर डाल रही है। बहुत बार जब हम ऐसी तुलना करते हैं तो हमारे अंदर एक चेष्टा आती है कि हमारे अनुभवों को हम तुच्छ जाने। हम सोचते हैं कि हमारे द्वारा तो कुछ हो ही नहीं रहा। जब हम शाऊल के जीवन को देखते हैं, वो रूपांतरित होकर पौलुस बन गया और वहां के बाद प्रेरित बन गया, तो कितना बड़ा रूपांतरण उनके जीवन में आया। और कभी-कभी हम अपने जीवन को सोचते हैं, मेरे जीवन में तो इतना रूपांतरण कुछ नहीं हुआ, मैं पहले भी गुस्सा होता था, अभी भी गुस्सा होता हूँ। हम लोग ये नहीं देख रहे हैं कि हो सकता है आपके गुस्सा होने का वो कितने बार आप होते थे, उस गिनती में कमी आई हो। हम बहुत बार हमारे अनुभवों को हम तुच्छ जानते हैं, लेकिन हम यह भूल जाते हैं दूसरे कुरिन्थियों की पुस्तक उसके तीन के अठारह में इस प्रकार लिखा है, हम प्रभु के तेजस्वी रूप में अंश अंश करके बदलते हैं।
परमेश्वर हमें पूरी तरह से एक ही दिन में नहीं बदलता, अंश अंश महिमा से महिमा की ओर परमेश्वर हमें ले जाते हैं और यह समझना बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर हम ऐसा नहीं समझेंगे तो हमारे जो छोटे अनुभव हैं हम उनको आघोषित करने के बजाय उनको हम तुच्छ जानेंगे। अगर हम मत्ती रचित सुसमाचार पढ़ते हैं उसके 25 के 23 में इस प्रकार लिखा है, धन्य है अच्छे और विश्वास योग्य दास, तू थोड़े में विश्वास योग्य रहा, मैं तुझे बड़ी वस्तुओं का अधिकारी बनाऊंगा। परमेश्वर इस दास के बारे में कह रहे हैं जो छोटी बातों में विश्वास योग्य है उसको मैं बड़े बातों का अधिकारी बनाऊंगा। जो छोटे चिन्ह चमत्कारों को देखकर परमेश्वर का धन्यवाद करता है, परमेश्वर को महिमा देता है, उसके हाथ परमेश्वर और अधिक बातों को देंगे। यह परमेश्वर का वादा है। और इसलिए ये बहुत महत्वपूर्ण है कि जो छोटी सी छोटी बात परमेश्वर की आत्मा हमारे जीवन में कर रही है, हम उसे आघोषित करें, उसको हम बड़ा बनाएं। भजन संहिता 34 के 3 में इस प्रकार लिखा गया है, मेरे साथ यहोवा की बढ़ाई करो। भजन संहिता लिखने वाला कह रहा है यहोवा की बढ़ाई करो। इसी बात को अगर हम इंग्लिश बाइबल में पढ़ें तो उसमें इस प्रकार लिखा है, magnify the Lord with me. Magnify का मतलब होता है उसको बड़ा दिखाओ, एक मैग्नीफाइंग लेंस पकड़कर, हाँ, जिस प्रकार हम चीजों को बड़ा देखते हैं उसी प्रकार परमेश्वर जो छोटी-छोटी कार्य हमारे जीवन में कर रहे हैं उसको हम बड़ा देखें, उसके लिए हम परमेश्वर का धन्यवाद करें, उनकी महिमा करें। और जब हम ऐसा करते हैं तो परमेश्वर हमें बड़ी बातों के अधिकारी बनाते हैं। और यही उदाहरण हम खुद यहोवा परमेश्वर के जीवन में देखते हैं। एलोहिम परमेश्वर ने जब सृष्टि की रचना की थी तो इस प्रकार कुछ लिखा गया है। उत्पत्ति की पुस्तक एक के एक में हम पढ़ेंगे, आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की और पृथ्वी बेडौल और सुनसान थी और गहरे जल के ऊपर अंधियारा था। तब परमेश्वर की आत्मा जल के ऊपर मंडला रही थी। सो हम देख रहे हैं सृष्टि बेडौल है, उसका रूप नहीं है, उसमें पूरा अंधेरा छाया हुआ है। और अब परमेश्वर को क्या करना है, आप ऐसा सोचिए, मनुष्य की सृष्टि करनी है, एदन की वाटिका बनानी है, इतना सारा काम पड़ा हुआ है। और हम देखते हैं कि परमेश्वर ने पहले दिन क्या किया। उत्पत्ति की पुस्तक एक का तीन, तब परमेश्वर ने कहा उजियाला हो, तो उजियाला हो गया। और परमेश्वर ने उजियाले को देखा कि वो अच्छा है, और परमेश्वर ने उजियाले को दिन और अंधियारे को रात कहा। तब सांझ हुई और भोर हुआ, और इस प्रकार पहला दिन। सो सृष्टि के पहले दिन को अगर हम देखें तो उसमें परमेश्वर ने क्या किया?
बस उजियाला हुआ। पृथ्वी बेडोल पड़ी हुई है, पानी वैसा का वैसा पड़ा हुआ है, वहां पे पृथ्वी नहीं है, वहां पर पेड़ नहीं है, कुछ भी नहीं है। लेकिन वचन क्या कहता है? परमेश्वर ने सिर्फ उस उजियाले को देखा और कहा ये अच्छा है। परमेश्वर के लिए एक छोटी सी बात या एक छोटी सी सृष्टि का आरंभ काफी था। वो खुश हुए, उन्होंने उस बात को आघोषित किया। लेकिन हम जानते हैं काम तो कितना कुछ पड़ा हुआ है, लेकिन परमेश्वर ने ये नहीं कहा अरे अभी तो इतना काम पड़ा हुआ है, अब जब ये सब खत्म होगा उसके बाद मैं आघोषित करूंगा। परमेश्वर ने छोटी सी छोटी अंतर का आघोषण किया। दूसरे दिन हम देखते हैं कि परमेश्वर ने एक अंतर की सृष्टि की। उस अंतर को हम आकाश कहते हैं। जो पानी पृथ्वी के नीचे था और पृथ्वी के ऊपर था, उन दोनों के बीच में एक अंतर स्थापित किया। सिर्फ एक आकाश की सृष्टि के बाद परमेश्वर ने कहा अच्छा है, और दूसरे दिन का अंत हो गया। परमेश्वर ने ये नहीं कहा अरे कितना काम बचा है, वो सब जब पूरा होगा उसके बाद मैं धन्यवाद करूंगा। परमेश्वर पहले ही दिन, दूसरे ही दिन छोटे-छोटे अंतर को देखकर परमेश्वर आनंदित हुआ। उन्होंने कहा ये अच्छा है। और हम जानते हैं जब छठवें दिन परमेश्वर ने मनुष्य की सृष्टि की, उसके बाद वो इतना प्रसन्न थे कि वचन इस प्रकार कहता है, उत्पत्ति की पुस्तक एक के इकतीस में इस प्रकार लिखा है, तब परमेश्वर ने जो कुछ बनाया था सबको देखा, और क्या देखा कि वो बहुत ही अच्छा है। अगर आप अपने जीवन में बहुत ही अच्छी बातों को देखना चाहते हैं, आप कुछ चंगाइयों की पूर्णता को देखना चाहते हैं, आप कुछ छुटकारों को परिपूर्ण रीति से देखना चाहते हैं, तो उसकी चाबी इस वचनों में लिखी है। जब हम छोटे छुटकारों के लिए धन्यवाद करेंगे, परमेश्वर हमें बड़े की ओर ले जाएगा। हालेलुया। जब हम छोटे बातों को अच्छा कहेंगे, जहां परमेश्वर की आत्मा कार्य कर रही है, तब परमेश्वर हमें बहुत अच्छे की ओर ले जाएंगे। बहुत बार क्योंकि हम इन छोटी छुटकारों को या छोटे चंगाइयों को देखकर हम उसे तुच्छ समझते हैं, अरे इससे क्या होगा, ये तो काफ़ी नहीं है। हो सकता है कि आप अपने शरीर में एक चंगाई के लिए प्रार्थना कर रहे हो, आपके शरीर में दर्द है, और जब आप प्रार्थना कर रहे हो तो थोड़ा सा दर्द कम हुआ, लेकिन आप सोच रहे हो अरे ये जब पूरा दर्द कम होगा उसके बाद मैं गवाही दूंगा। लेकिन परमेश्वर ऐसा नहीं चाहते। जो छोटा कार्य आपके जीवन में आरंभ हुआ है, आप उसको बड़ा बनाइए, आप उसकी घोषणा कीजिए। हालेलुया। और परमेश्वर अच्छे को बहुत अच्छा बनाएंगे। अगर मत्ती रचित सुसमाचार उसके 25वें अध्याय आप पढ़ेंगे, उसका 29वां वचन इस प्रकार कहता है, क्योंकि जिस किसी के पास है उसे और दिया जाएगा और उसके पास बहुत हो जाएगा, परंतु जिसके पास नहीं है उसके पास जो कुछ भी है उसे ले लिया जाएगा। इस वचन में क्या लिखा है? परमेश्वर ने सबको कुछ ना कुछ दिया है।
लेकिन दो व्यक्ति, उनका रवैया इसके प्रति अलग होता है। एक व्यक्ति कहता है अरे ये क्या है, इससे क्या होगा, वो उसे तुच्छ जानता है, वो उसको हटा कर रख देता है और उसके जीवन में वह भी नष्ट हो जाता है। जो छोटी सी चंगाई मिली थी, जो छोटा सा छुटकारा मिला था, वो भी उसके हाथ से चला जाता है। लेकिन एक दूसरा व्यक्ति जो छोटा मिला है उस पर वो परमेश्वर का धन्यवाद कर रहा है, परमेश्वर की महिमा कर रहा है, आत्मा उस स्थिति में कार्यरत है, उसको देख पा रहा है। और इस कारण क्या होता है, वो बड़ा बड़ा होता है, वो अच्छे से बहुत अच्छे की ओर पहुंच जाता है। परमेश्वर उस कार्य में परिपूर्णता लेकर आते हैं। इसलिए इस वचन के द्वारा परमेश्वर आपसे क्या कह रहे हैं कि आप छोटी बातों को तुच्छ ना जाने, और यही नहीं कि आप तुच्छ ना जाने, बल्कि आप उस विजय को आघोषित करें, उसका जश्न मनाएं, क्योंकि परमेश्वर उस स्थिति में कार्य करना उन्होंने आरंभ किया है। और जो छोटी बातों में विश्वास योग्य होगा, परमेश्वर उनको बड़े के अधिकारी बनाएंगे। परमेश्वर इन वचनों के द्वारा आपको अनुग्रहित करे। धन्यवाद।